Hindi Sahitya Sampoorana Ghatanachakra quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, हम कर रहे हैं हिंदी Net JRF परीक्षा चयनित विषय आधारित प्रश्न जून 2009 से जुलाई 2018 तक के प्रश्न पत्र। दोस्तों, आज हम करेंगे सितंबर 2013 का द्वितीय प्रश्न पत्र। क्या करेंगे? द्वितीय प्रश्न पत्र। किसका? सितंबर 2013 का। ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले अपभ्रंश को प्रा-, प्राकृत आभास हिंदी किसने कहा है? ध्यान रहे रामचंद्र शुक्ल जी ने। रामचंद्र शुक्ल ने अपभ्रंश को प्राकृत आभास हिंदी कहा है। शब्द याद रखें, प्राकृताभास। ठीक, फिर है अगला प्रश्न, हिंदी काव्य धारा, इसके संपादक कौन है? तो ध्यान रहे राहुल सांकृत्यायन जी। राहुल सांकृत्यायन जी हिंदी काव्य धारा के संपादक हैं। अगला प्रश्न है, क्या पंक्ति है, जरा ध्यान दें। हबकी ना बोली बा, क्या है? हबकी ना बोली बा, ठबकी ना चली बा। हबकी ना बोली बा, ठबकी ना चली बा, धीरे धरी बा पाँव, धीरे धरी बा पाँव। ये पंक्ति किसकी है? तो ध्यान रहे गोरखनाथ जी की। गोरखनाथ जी की पंक्ति है दोस्तों, हबकी ना बोली बा, ठबकी ना चली बा, ठीक, धीरे धरी बा पाँव, ठीक, गोरखनाथ, याद रखें। अगला प्रश्न है, पंक्ति है तो ध्यान से सुने। अस्त्रिय जन्म काई दीधौ महेश, अस्त्रिय जन्म काई दीधौ महेश, अवर जन्म थारई घणा रे नरेश, अवर जन्म थारई घणा रे नरेश। तो इस पंक्ति का संबंध किससे है? ध्यान रखेंगे दोस्तों, बीसल देव रासो से। बीसल देव रासो से ली गई पंक्तियां हैं। ठीक, अस्त्रिय जन्म काई दीधौ महेश, अवर जन्म थारई घणा रे नरेश। ठीक है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। एक बात और सुन ले, सबसे पहले जो बारह मासा वर्णन मिलता है वो बीसल देव रासो में ही मिलता है। और किसकी रचना है ये? नरपति नाले की रचना है बीसल देव रासो। ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों।
अगला प्रश्न है, जरा ध्यान देंगे दोस्तों, कबीर की उक्तियों में कहीं-कहीं विलक्षण प्रभाव और चमत्कार मिलता है। ठीक है, ये कथन किसका है? तो रामचंद्र शुक्ल जी का। रामचंद्र शुक्ल का कथन है कि कबीर की उक्तियों में कहीं-कहीं विलक्षण प्रभाव और चमत्कार मिलता है। ठीक, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अगला प्रश्न है, पंक्ति है, ध्यान दें। जय मुख देखा तेई हंसा सुनी, तेही आयु आंसू। जेही मुख देखा तेई हंसा सुनी, तेही आयु आंसू। ठीक, ये पंक्ति किसकी है? तो जायसी के बारे में है पंक्ति। किसके बारे में? जायसी के बारे में पंक्ति है दोस्तों, ध्यान रखेंगे। जय मुख देखा तेई हंसा सुनी, तेही आयु आंसू। ठीक, जायसी के बारे में पंक्ति है। अगला प्रश्न है, कली कुटिल जीव निस्तार, कली कुटिल जीव निस्तार, हित वाल्मीकि तुलसी भयो। बहुत ही शानदार पंक्ति है दोस्तों, याद रखेंगे। क्या है? कली कुटिल जीव निस्तार, हित वाल्मीकि तुलसी भयो। यह कथन किसका है? तो नाभादास जी का। नाभादास जी का कथन है दोस्तों, ध्यान रखेंगे। ठीक है, ये याद रखें कि वाल्मीकि तुलसी भयो, ये टर्म याद रख लें, नाभादास की पंक्ति है। ठीक है, अगला प्रश्न है, अष्टछाप के संस्थापक कौन हैं? तो अष्टछाप के संस्थापक हैं विट्ठल नाथ। कौन है? विट्ठल नाथ। किसके संपादक? सॉरी, संपादक नहीं, संस्थापक। किसके? अष्टछाप के संस्थापक हैं। अगला प्रश्न है, जरा ध्यान दें, गौर करेंगे दोस्तों, पंक्ति है, जरा ध्यान दें। खेती ना किसान को, भिखारी को ना भीख। जरा ध्यान दें, खेती को, खेती ना किसान को, भिखारी को ना भीख, बलि बनिक को ना बनिज ना चाकर को चाकरी, बलि बनिक को ना बनिज न चाकर को चाकरी। ठीक है, तो इस पंक्ति का संबंध किससे है? ध्यान रखेंगे, तुलसी की कृति, तुलसी की कृति कवितावली से ली गई पंक्तियां हैं। तुलसी की कृति कवितावली से ली गई पंक्तियां हैं। खेती ना किसान को, भिखारी को ना भीख, बलि बनिक को ना बनिज ना चाकर को चाकरी। ठीक है, बलि बनिक को ना बनिज ना चाकर को चाकरी। ठीक, ध्यान रखें, तुलसी की कृति कवितावली से। अगला प्रश्न है, जहांगीर जस चंद्रिका, जहांगीर जस चंद्रिका किसकी रचना है? तो ध्यान रखें, केशव दास जी की, केशव दास जी की रचना है जहांगीर जस चंद्रिका। अगला प्रश्न है, ब्रज भाषा हेतु ब्रजवास ही ना अनुमानो। क्या है? ब्रज भाषा हेतु ब्रजवास ही ना अनुमानो, यह कथन किसका है? ध्यान रखें, रीति काल के कवि भिखारी दास जी का। रीति काल के कवि भिखारी दास जी का कथन है ब्रज भाषा हेतु ब्रजवास ही ना अनुमानो। ठीक, अगला प्रश्न है देव की ध्वनि, ठीक है, देव की ध्वनि संवेदनशीलता समूचे रीतिकाल में अप्रतिम है। क्या है? देव की ध्वनि संवेदनशीलता समूचे रीतिकाल में अप्रतिम है। तो यह कथन किसका है? ध्यान रहे, रामस्वरूप चतुर्वेदी जी का। रामस्वरूप चतुर्वेदी जी का कथन है दोस्तों, ठीक है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, ध्यान देना जरा, क्या है? रस्म, रस्मो रिवाज, रस्मो रिवाज, ये है शब्द रस्मो रिवाज भाषा का दुनिया से उठ गया, हिंदी के बारे में यह कथन किसका है? तो ध्यान रहे, मुंशी सदा सुख लाल नियाज का कथन है। किसका? मुंशी सदा सुख लाल नियाज का कथन है रस्मो रिवाज भाषा का दुनिया से उठ गया। ठीक, ध्यान रखेंगे, सदा सुखलाल नियाज जी। ठीक, और सदा सुखलाल नियाज की एक रचना है जिसका नाम है नासिकेतो उपाख्यान। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है। अगला प्रश्न है, ध्यान दे दोस्तों, भारतेंदु द्वारा अंग्रेजी से अनुदित नाटक कौन सा है? तो ध्यान रखें, दुर्लभ बंधु। दुर्लभ बंधु भारतेंदु द्वारा अंग्रेजी से अनुदित नाटक है। अगला प्रश्न, उपन्यास मासिक पुस्तक का प्रकाशन कब शुरू हुआ? तो ध्यान रहे, सन 1901 में। सन 1901 में उपन्यास मासिक पुस्तक का प्रकाशन शुरू हुआ। तो उपन्यास क्या है? मासिक पुस्तक है, ध्यान रखें, समय याद रखें, सन 1901 में। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। फिर है संपत्ति शास्त्र की भूमिका। क्या नाम है? संपत्ति शास्त्र की भूमिका। यह लेख कब छपा था? ध्यान रहे, सरस्वती पत्रिका में। ये क्या पूछ रहे हैं? कह रहे हैं कि संपत्ति शास्त्र की भूमिका यह लेख किसमें छपा था? तो सरस्वती पत्रिका में। ठीक, अगला प्रश्न है, भारत भारती लिखने में प्रेरणा थी। भारत भारती लिखने में प्रेरणा थी उर्दू की ग्रंथ मुसद मुसद्दसे हाली की। ठीक है, उर्दू की ग्रंथ मुसद्दे से हाली की। ठीक, ये क्या है? भारत भारती लिखने में प्रेरणा थी। अगला प्रश्न है छायावाद। छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है। क्या है? छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है। इसकी स्थापना किसने की है? तो ध्यान रखें, नगेंद्र ने। इसकी स्थापना नगेंद्र ने की है। किसकी? छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है, ध्यान दें, प्रेम का पयोधी तो उमड़ता है, प्रेम का पयोधी तो उमड़ता है सदा ही निस्सीम भू पर। किस पर? सदा ही निस्सीम भू पर। यह पंक्ति किसकी है? तो छायावादी कवि निराला की, छायावादी कवि निराला की पंक्ति है दोस्तों, प्रेम का पयोधी तो उमड़ता है सदा ही निस्सीम भू पर। ठीक, अगला प्रश्न है, ध्यान दें, प्राचीन भारत के भाषा परिवार और हिंदी आलोचक ग्रंथ के लेखक कौन है? तो रामविलास शर्मा। ठीक है, अच्छा ये नाम कुछ इस तरह से ध्यान से सुने, प्राचीन भारत के भाषा परिवार और हिंदी, प्राचीन भारत के भाषा परिवार और हिंदी, ये आलोचना ग्रंथ है जिसके लेखक कौन है? तो ध्यान दें, रामविलास शर्मा। अगला प्रश्न, नागा अर्जुन जिनका वास्तविक नाम है वैद्यनाथ मिश्र। ठीक है, वैद्यनाथ मिश्र। ठीक, तो नागा अर्जुन के उपन्यासों का सही अनुक्रम, सही कालानुक्रम क्या है? तो ध्यान दें, रतिनाथ की चाची, रतिनाथ की चाची कब आया? 1948 ईस्वी में, 1948 ईस्वी में। फिर है दोस्तों बलचनामा, कौन सा उपन्यास? बलचनामा कब आया? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। फिर है दोस्तों वरुण के बेटे, वरुण के बेटे उपन्यास कब आया? उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। फिर आया उपन्यास कुंभी पाक, कुंभी पाक कब आया? 1960 ईस्वी में, उन्नीस सौ उन्नीस सौ से 1960 ईस्वी में। तो ध्यान रखें, सबसे पहले रतिनाथ की चाची 1948 ईस्वी, फिर है बलचनामा उन्नीस सौ बावन ईस्वी, फिर है वरुण के बेटे, वरुण के बेटे कब? उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी, फिर है कुंभी पाक 1960 ईस्वी। याद रखेंगे दोस्तों, नागा अर्जुन के उपन्यासों का सही अनुक्रम है काल क्रमानुसार। ठीक, अगला प्रश्न है, जीवन काल की दृष्टि से नाटककारों का सही क्रम क्या है? तो सबसे पहले नाटककार हैं भुवनेश्वर जी, इनका समय है 1910 से उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी, 1910 से उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी भुवनेश्वर जी। फिर है मोहन राकेश, मोहन राकेश जी का समय है 1925 ईस्वी से उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी, 1925 ईस्वी से उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी। फिर है दोस्तों सुरेंद्र वर्मा, सुरेंद्र वर्मा, इनका समय है 1941 ईस्वी, 1941 ईस्वी। फिर है दोस्तों मीराकांत, मीराकांत का समय है उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी, उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी। तो ध्यान दे दोस्तों, सबसे पहले भुवनेश्वर जी जिनका समय 1910 से उन्नीस सौ ईस्वी। फिर है मोहन राकेश जी, इनका समय है 1925 ईस्वी से 1972 ईस्वी। फिर है सुरेंद्र वर्मा, इनका समय है उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी। फिर है मीराकांत, इनका समय है उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी। ठीक है, अगला प्रश्न है, ध्यान दें, हिंदी के मार्क्सवादी आलोचकों का सही काल कालानुक्रम क्या है? तो जरा ध्यान दें, शिवदान सिंह चौहान, शिवदान सिंह चौहान। फिर है रामविलास शर्मा, रामविलास शर्मा। फिर है अमृत राय जी, कौन? अमृत राय जी। फिर है नामवर सिंह जी, नामवर सिंह जी। तो दोस्तों ये सभी हिंदी के मार्क्सवादी आलोचक हैं। ठीक है, कौन कौन? शिवदान सिंह चौहान, रामविलास शर्मा, ये दो तो आप याद ही कर लें। इनके अलावा दो नए और देखे हैं हमने प्रश्न पत्र में, जिनका नाम है अमृत राय और नामवर सिंह जी। ये सभी मार्क्सवादी आलोचक हैं। ठीक है, और कालानुक्रम में है। ठीक, तो ध्यान रखें, रखेंगे शिव राम अमृत नाम। देखो ट्रिक बन गई क्या जबरदस्त, क्या है? शिव राम अमृत नाम, शिव राम अमृत नाम। अगर भूल जाओ तो ऐसे भी याद कर लेना। ठीक है, तो ध्यान रखिए दोस्तों। अगला प्रश्न है, आत्मकथाओं का सही कालानुक्रम क्या है? तो सबसे पहले लगता नहीं है दिल मेरा, लगता नहीं है दिल मेरा, ठीक है, उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी में आई हुई आत्मकथा है। ठीक है, लगता नहीं है दिल मेरा उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी। फिर है दोस्तों कस्तूरी कुंडल बसे, कस्तूरी कुंडल बसे, ठीक, कब आई? दो हज़ार दो ईस्वी में, दो हज़ार दो ईस्वी में। फिर आई हाथ से, किसकी है? रमणिका गुप्ता की। हाथ से किसकी है? रमणिका गुप्ता की आत्मकथा है। कब आई? दो हज़ार पाँच ईस्वी में, दो हज़ार पाँच ईस्वी में। फिर आई शिकन, शिकंजे का दर्द, शिकंजे का दर्द सुशीला टाकभोरे की आत्मकथा है। किसकी? सुशीला टाकभोरे की। कब आई? दो हज़ार बारह में, दो हज़ार बारह में। तो याद रखेंगे दोस्तों, लगता नहीं है दिल मेरा उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी, कस्तूरी कुंडल बसे दो हज़ार दो ईस्वी, हादसे दो हज़ार पाँच ईस्वी, शिकंजे का दर्द दो हज़ार बारह ईस्वी। ठीक है, याद रखेंगे ये सभी आत्मकथाएं हैं और सही काल कालानुक्रम में है। ठीक है, अगला प्रश्न है, यात्रा वृत्तांतों का प्रकाशन की दृष्टि से सही अनुक्रम क्या है? तो यात्रा वृत्तांतों का प्रकाशन की दृष्टि से सही अनुक्रम है क्या? मेरी तिब्बत यात्रा, मेरी तिब्बत यात्रा कब आया? उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में, सॉरी उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। कब? उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। फिर है पैरों में पंख बांधकर, पैरों में पंख बांधकर कब आया? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में, उन्नीस सौ बावन।
ईस्वी में। फिर है एक बूंद सहसा उछली, एक बूंद सहसा उछली 1960 ईस्वी, 1960 ईस्वी। फिर है चीड़ों पर चांदनी, चीड़ों पर चांदनी, ठीक है, निर्मल वर्मा, ध्यान रखें निर्मल वर्मा का यात्रा वृत्तांत है। और एक बूंद सहसा उछली किसका है? अज्ञेय का, ठीक है। तो ध्यान रखें चीड़ों पर चांदनी कब आया? 1988 ईस्वी में, 1988 ईस्वी में। फिर से सुने, सबसे पहले यात्रा 1934 ईस्वी, फिर है पैरों में पंख बांधकर उन्नीस सौ बावन ईस्वी, फिर है एक बूंद सहसा उछली 1960 ईस्वी, फिर है दोस्तों चीड़ों पर चांदनी 1988 ईस्वी। दोस्तों अगर आपको आत्मकथाओं के, यात्रा वृत्तांत के, ठीक है, ये सभी वीडियो वीडियोस अगर सीक्वेंस में देखने हैं तो आप मेरे Raambaan Sankalan की playlist देख लें, उसमें आपको क्रम से सभी वीडियो मिल जाएंगे, ठीक। इसके अलावा अगर आपके पास समय नहीं है, केवल वह प्रश्न देखना चाहते हैं या वे रचनाएं जो Net के एग्जाम में आई हैं, तो वे सभी रचनाएं आपको कहाँ मिल जाएंगी? आपको मिलेंगी मेरी playlist महत्वपूर्ण रचनाएं एवं रचनाकार में, ठीक है। तो जरा ध्यान दें अगले प्रश्न पर, गौर करेंगे दोस्तों। और अगर वीडियोस में किसी भी प्रकार की समस्या हो रही है, जैसे अगर आवाज़ नहीं आए, ठीक है, तो आवाज़ के चलते मैंने अब एक वीडियो को दो दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, ठीक है। तो क्योंकि मेहनत लगती है और आप भी अपना जैसे तैसे सम-, समय निकाल कर पढ़ाई कर रहे हैं, वही बहुत इंपॉर्टेंट बात है और वह समय वेस्ट नहीं होना चाहिए, कुल मिलाकर मेर, मेरा ये कहना है, ठीक। तो इस, इसीलिए आप भी अच्छे से पढ़ें। अगर किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, जिससे कि मैं अपने आप को इम्प्रूव करने की पूरी कोशिश करूं, ठीक है दोस्तों। तो जरा ध्यान देंगे। अगला प्रश्न है, संस्मरण कृतियों का सही कालानुक्रम क्या है? तो ध्यान दें, सबसे पहले लौट आओ धार, लौट आओ धार क्या है इसका समय? 1965 ईस्वी, 1965 ईस्वी। फिर है कृष्णा सोबती जी का संस्मरण, क्या है? हम हशमत, हम हशमत, चार भागों में आया था ये, ठीक। तो ध्यान दें, सबसे पहले 1977 ईस्वी इसका समय है, ठीक। तो हम हशमत किसका संस्मरण है? ध्यान रखें कृष्णा सोबती जी का, ठीक, 1977 ईस्वी। फिर है संस्मरण काशी का 80, काशी का 80 कब आया? और 2003 ईस्वी में, 2003 ईस्वी में आया हुआ संस्मरण है काशी का 80। फिर है दोस्तों तुम्हारा परसाई, तुम्हारा परसाई ये कब आया संस्मरण? तो ध्यान रखें 2004 में, 2004 में, ठीक है। तो ध्यान रखें सबसे पहले लौट आओ धार 1965 ईस्वी। फिर है हम हशमत उन्नीस सौ ईस्वी। फिर है काशी का अस्सी 2003 ईस्वी। फिर है तुम्हारा परसाई 2004 ईस्वी। ठीक है, देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है क्या है, ध्यान दें, उपन्यासों का सही कालानुक्रम क्या है? तो उपन्यासों का सही कालानुक्रम है सबसे पहले उपन्यास परीक्षा गुरु, किसका है? लाला श्रीनिवास दास जी का। फिर है नूतन ब्रह्मचारी, नूतन ब्रह्मचारी किसका है ये? बालमुकुंद गुप्त का। ठीक है, ध्यान रखें। फिर है चंद्रकांता, चंद्रकांता किसका उपन्यास है? तो ध्यान रखें देवकी नंदन खत्री का उपन्यास है। फिर है निसहाय हिंदू, ठीक है, राधा कृष्ण दास। ठीक है, निसहाय हिंदू राधा कृष्ण दास। तो एक बार फिर से सुने, सबसे पहले परीक्षा गुरु, फिर नूतन ब्रह्मचारी, फिर चंद्रकांता, फिर निसहाय हिंदू। ये सभी उपन्यास हैं, कालक्रमानुसार हैं। अगला प्रश्न है, संस्कृत आचार्यों का सही कालानुक्रम क्या है? तो सबसे पहले हैं दोस्तों आचार्य, सबसे पहले नहीं, प्रश्न के अनुसार यहाँ पहले, ठीक, आचार्य दंडी, जिनका समय क्या दिया है 600 ईस्वी। किस कहीं कहीं इनका समय सातवीं ईस्वी भी मिला है, तो आप दोनों ही समय याद रखें, छठी और सातवीं। फिर है दोस्तों आचार्य मम्मट, ठीक है, आचार्य मम्मट, ठीक है, इनका समय क्या है 1100 ईस्वी, 1100 ईस्वी याद रखें, ठीक। फिर है आचार्य जयदेव, जयदेव का समय क्या है 12वीं शताब्दी, जयदेव का समय है 12वीं शताब्दी और इनकी रचना है गीत गोविंद। ठीक है, ध्यान रखेंगे, जिसको आधार बनाकर विद्यापति जी ने टीकाएं लिखी हैं। ठीक, अब है आचार्य विश्वनाथ, आचार्य विश्वनाथ, इनका समय क्या है 14वीं शताब्दी, 14वीं शताब्दी। ठीक है, तो ध्यान से सुने एक बार फिर से, आचार्य दंडी, इनका समय क्या दिया है 600 ईस्वी। फिर है मम्मट, मम्मट आचार्य मम्मट का समय है 1100 ईस्वी। फिर है जयदेव जी, जयदेव का समय है 12वीं शताब्दी। फिर है विश्वनाथ, विश्वनाथ का समय है 14वीं शताब्दी। ठीक है, तो संस्कृत आचार्य हैं ये सभी और काल क्रमानुसार हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी काव्य शास्त्रीय कृतियों का सही अनुक्रम क्या है? तो हिंदी काव्य शास्त्रीय कृतियों का सही अनुक्रम है काव्य विवेक, काव्य विवेक कब आई? संवत 1666 में, संवत 1666 में। फिर आई रचना भाषा भूषण, भाषा भूषण कब आई? 1683 से 1738 संवत में, 1683 से 1787 ईस्वी में, सॉरी संवत में। ठीक, फिर है रसराज, कौन सी? रसराज कब आई? 1696 से 1773 संवत में। ठीक, सोलह से 1773 संवत में। फिर है दोस्तों काव्य रसायन, काव्य रसायन, ठीक है, इसका समय है संवत 1760, संवत 1760, ठीक है। तो ध्यान से सुने, सबसे पहले काव्य शास्त्रीय कृति है काव्य विवेक, समय है संवत 1666। फिर है भाषा भूषण 1683 से 1738 संवत, ठीक। फिर है रसराज, इसका समय है 1696 से 1773 संवत। फिर है दोस्तों काव्य रसायन, इसका समय है संवत 1700 से 60, 1760, ठीक है, याद रखें। और इनके रचनाकार अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरी रामबाण playlist है Raambaan Sankalan की, उसे आप देख लें। उसमें जो अंतिम वीडियोस हैं वह इन्हीं रचना और रचनाकारों से संबंधित हैं एवं शताब्दी वर्षों से संबंधित हैं। तो डिटेल में आपको मिल जाएंगी चीजें, आप जरा एक बार वीडियो देख लें, अगर ठीक लगे तो ठीक है, अदरवाइज एक बार तो देख ही लें, ठीक है, काफी मदद मिलेगी दोस्तों आपको। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, सही सुमेलित प्रश्न है, अलंकार है और वर्ग है। तो जरा ध्यान दें, सबसे पहले उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा अलंकार किस वर्ग से है? तो सादृश्य मूलक, ठीक है, उत्प्रेक्षा अलंकार सादृश्य, सादृश्य मूलक है। फिर है अगला अलंकार है वक्रोक्ति अलंकार। कौन सा? वक्रोक्ति अलंकार किस वर्ग से है? ध्यान रहे, गूढ़ार्थ प्रतीति मूलक, गूढ़ार्थ प्रतीति मूलक वर्ग से है वक्रोक्ति अलंकार। फिर है विशेषोक्ति, कौन सा? विशेषोक्ति अलंकार, ठीक है, विरोध गर्भ से। किस वर्ग से है ये? विरोध गर्भ से। इसका वर्ग है विरोध गर्भ, किसका? विशेषोक्ति अलंकार का। फिर है दोस्तों श्लेष अलंकार, कौन सा? श्लेष अलंकार, इसका वर्ग है साम्य मूलक वर्ग। कौन सा? साम्य मूलक वर्ग, ठीक है। तो एक बार फिर से सुनेंगे सभी अलंकारों को, जरा ध्यान दें। सबसे पहले उत्प्रेक्षा अलंकार, इसका ये किस वर्ग से है? सादृश्य मूलक वर्ग से। फिर है वक्रोक्ति अलंकार, गूढ़ार्थ प्रतीति मूलक वर्ग से। फिर है विशेषोक्ति अलंकार, विरोध गर्भ से। फिर है श्लेष अलंकार, साम्य मूलक वर्ग से, ठीक है। तो इस तरीके से ये सभी वर्ग हैं। ध्यान दे जरा, यहाँ एक नोट है, क्या? प्रश्न औपे औप में गर्भ की जगह साम्य मूलक होना चाहिए, ठीक है। एक ये जो मूल रूप से जो प्रश्न पत्र है दोस्तों, उसमें ये जो यहाँ पर साम, आप वर्ग के अंतर्गत साम्य मूलक देख रहे हैं, ये प्रश्न पत्र में क्या है? प्रश्न पत्र में दिया गया था औपमेय गर्भ, औपमेय गर्भ जो गलत था, उसकी जगह क्या होना चाहिए था? साम्य मूलक, साम्य मूलक होना चाहिए था, ध्यान रखें दोस्तों, ठीक।
तो दोस्तों, हमारा आज का ये वीडियो यही समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।